नमस्कार दोस्तों मैं स्वागत कर रही हूँ आपका आपके अपने चानल इंडियन हेल्थ टिप्स फर यू में दोस्तों अमरूद खाना स्वासि के लिए बहुत फाइदे मन्द होता है लेकिन कि आप जानते हैं कि अमरूद की पतियां भी कुछ कम नहीं होती तो अच्छा की देखभाल से लेकर बालों की खुबसूरती बनाए रखने तक के लिए अमरूद की पतियों का इस्तमाल किया जाता है और आज के पैकेज में हम आपको यही बताने जा रहे हैं कि अमरूद की पतियां आपके किस-किस कामा सकती हैं सबसे पहले बात करते हैं वजन घटाने के बारे में अमरूद की पतियां जटिल स्टार्च को शुगर में बदलने से रोकती हैं जिससे शरीर के वजन को कम करने में सहायता मिलती है यही कारण है कि वजन गटाने के लिए अमरूत की पत्तियों का चूरण उपयोग में लाया जाता है गठिया दर्ड के लिए आप अमरूत के पत्तों को कूट कर लुगदी बनाएं इसे गर्म करके गठिया प्रभावित स्थानों पर लगाने से सूजन दूर हो जाएगी स्वपने दोश में लाब के लिए अमरूत के पत्तों को पीस कर उसका रस निकाल ले इसके बाद रस में स्वाद अनुसार चीनी में लाकर रोजाना सेवन करें स्वपने दोश की बिमारी में लाब होगा अमरूत की ताजी पत्तियों का रस 10 से 20 मिलिलीटर तक रोजाना सुबह शाम पीने से लिवकोरिया नामक बिमारी में अप्रत्याशे लाब होता है अमरूत की पत्तियों का जूस लिवर साफ करने में मदद करता है ये बिमारी पैदा करने वाले कोलेस्टरॉल के स्तर को भी नियंतरित करता है ये पेट की कई बिमारियों को ठीक करने में असरदार है एक कब खौलते हुए पानी में अमरूत की पत्तियों को डाल कर उबा लिए और फिर इस पानी को ठंडा करके चान कर पी लिजे इससे आपको डाइरिया में लाब मिलेगा पाचन तंत्र को ठीक करने के लिए अमरूद की पतियां या फिर उससे तैयार जूस पीकर आप अपना पाचन तंत्र ठीक कर सकते हैं इससे फूट पॉइजिनिंग में भी काफी राहत मिलती है दाथ दर्ड, गले में दर्ड, मसूडों की बिमारी आदी अमरूद की पतियों के रस से दूर हो जाती है अमरूद की पतियों को पीस कर पेस्ट बना कर आप उसे मसूडों या दाथ पर लगा सकते हैं डेंगू बुखार में अमरूद की पतियों का रस पीजिए ये डेंगू के संक्रमन को दूर करता है अमरूत की पत्तियों का रस किसी भी प्रकार की अलर्जी को दूर कर सकता है ये अलर्जी पैदा करने वाले रसायन को खत्म करता है मूँ के चालों के लिए अमरूत के पत्तों पर कथा लगा कर चबाएं केवल अमरूत के पत्ते चबाने से भी छाले ठीक हो जाते हैं अमरूत की पत्तियों में अंटिसेप्टिक गुण होते हैं इसलिए ताजी पत्तियों को पीस कर पिंपल्स पर लगाएं और कुछ ही दिनों में पिंपल्स से छटकारा पाएं अमरूद की पत्तियों में बहुत सारा पोशन और अंटी आक्सिडेंस होते हैं जो की बालों की ग्रोध को बढ़ाते हैं इसके लिए आप अमरूद की पत्तियों को पानी में उबाल कर उस पानी से अपने बालों को शैंपू करने के बाद धो सकते हैं एक शोद के अनुसार डायबेटीज के मरीजों के लिए अमरूत की पत्या अलफा ग्लुकोसाइट्स एंजाइम की क्रियाद्वारा रक्त शरकरा को कम करती हैं दूसरी तरफ सुक्रोज और लाक्टोज को सोखने से शरीर को रोकती हैं जिससे शुगर का स्तर नियंत्रित रहता है इसलिए डायबेटीज के रोगियों के लिए अमरूत के पत्तों का चूरण लाब दायक होता है अमरूत की पत्तियों में अलर्जी अवरोधक गुण पाय जाते हैं अलर्जी खुजलाहट का मुख्य कारण है इसलिए अलर्जी को कम करने से खुजलाहट अपने आप कम हो जाएगी अगर आपको सिर में दर्ड की परिशानी है तो सूर्योदे के पूर्व ही कच्चे हरे ताजे अमरूत के पत्ते लेकर पत्थर पर घिसकर लेब बना लें और माथे पर लगा लें इससे आपको जल्द ही सरदर्ड में आराम मिलेगा तो दोस्तों देखा आपने अमरूत के पत्तियों के कितने सारे फायदे हैं तो आज से ही इनका इस्तमाल करना शुरू कर दीजिए सब्सक्राइब करें इंडियन हेल्थ टिप्स फर यू फोर लेटेस्ट हेल्थ टिप्स विडियोज अगर आपको हमारे विडियो पसंद आए तो लाइक, कॉमेंट और शेर जरूर करें